आज हमारे पास है बजाज के लिबर 115 तो आई इसका एक्जॉस्ट पाइब साउंड सुनते हैं यह है पुराना बजाज और इसकी पुरानी साउंड इसमें लगार नहीं जा रहे हम लोग ऐसी पुजेक्टर तो आईए बिना टाइम वेस्ट के इसको फड़ापट स्फेटिंग करते हैं इस वीडियो में फिलाल यह भी मैंने स्टार्ट कर दिया है वही अभी एक्जॉस्ट को काट रहे हैं पुराने वाले और हम इसमें एससी पुजेक्टर लगाएंगे तो पड़ापट इसको काटके निकालते हैं एक से दो मिनट के अंदर यह सलेंसर निकल के बाहर आ चुका है और अब इसमें लगेगा एससी प्रिजेक्टर का है और यह यहां से जाके जुड़ जाएगा और निकलने वाला एक धमाकेदार साउंड वीडियो को पर एंट तक देखेंगे तब आको पता चल सकेगा और हमारे पास ऐसी प्रिजेक्टर का है और यह पस्ट कॉपी है और इसका में लगा के लिए लाते हैं उससे पहले हम इसका एक्जोस चेक करेंगे बैंड फाइज के सांग अगा अगा चापी चापी यहां लोगा है और यह जोगे ना करेंगे प्राइज कि अरू जाज कन दो आखेंगे लोगा है प्राइज करेंगे और यह जाने प्राइज को जागा है यह जागा जागा झालगे लुँआ ऑल यहां फैजा पोगाने शांगे दूज़ बंद कर तो फाइनली गाईज जैसे कि हम बात कर रहे थे एक जॉस्ट की देख सकते हो आप प्रॉपर वे में लग चुका है अभी और यह अभी लग गया है यहां से कटिंग हो गई है और अब जारे इसका फाइनल फर्स्ट टेस्ट करने किक मार के आए आए प्राइज देख सकते हैं पुरानी वाली आवाज कैसे थी और अभी आवाज देखिए कैसा डुक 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 पुरानी जैसे पुरानी बाइक की इंजन होती है ना उस टैप से वह रही है यह देखिए इंजन का आवाज यह कावासाकी बजाज कमपनी की जब यह दोनों साथ में कमपनी थी तब की गारी है केलिबर 115 उस समें एपसाइद ब्येस ब्येस टू ब्येस त्री कुछ भी नहीं आया था नॉर्मल सी थी इंजन भी 115 सी सी की है और एक्जॉस लगावा ऐसी प्रोजेक्टर का आईए इसका साउंड सुनते हैं और इसमें ज्यादा कुछ तो खेल हुआ नहीं है पहले हम इस बैंड को यहां से कटवा दिये थे गाईज इसको यहां से कटवाएं और एक बैंड से किलिवर 115 कावा साखी और इसमें लगाया एस सी प्रोजेक्टर और फिर पाउस कीजिए कि कट की प्रोजेक्टर और यह लगवाया है यह बिल्कुल अभी रात में लगाया और किस्टमर कहां के क्या उनका फीड़ बैक है इस सब कुछ बताएंगे फिलाल अभी इसका सु लेते हैं और इसमें हमने कुछ ज्यादा नहीं करवाया है कि यहां से बैंड जो आपका पुराना सलेंसर और यह कटने के बाद हमने एक बैंड पाइप को जोड़ा यहां से ठाकि प्यार बगएर ना जले और पॉपर में कोई दर का कमी ना आए और इसको हम आवास आवाज हम सुन लेते हैं चला के और एक रोक के वाई सावान सुनते हैं तो पाइले आपका इंतियार खतम हो और गारी को में जारा स्कार्ट करने के लिए आए अविए आए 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 अब यहां रुकावा खड़ा करके सलेंशर का वास सिंग लो आप वोड़ा सामें आजाओं कि यह था इसका प्रॉपर साउंड पीशे ही तो तब मुझे सुनने में तो खैर बहुत मजा रहा है और अभी पता नहीं बहिया जाएंगे तो कैसा आवाज आएगा अब इसको हम यहां से बंद चाथे हैं गोड की तरफ गोड की तरफ गोड की में आपको जला के दिखाते हैं इसका साउंड चलाने के बाद यह कैसा साउंड निकलता और एंड में दिखाएंगे इसका पायर सॉट वीडियो को पर एंड तक लिएगा इस तब आपको थाई ओड गोड पार आपको पार एंड में चलाने के दो अब आपको पार मार को की तरफ लिएगे तरस जालाने के वड़ रह जापकी तरस लिएग्ण इंद्यार खतम हो और भाईया का excitement में आपको भी दिखाने जा रहा हूं पहले इनका नाम पूछते हैं हां सरब बताई आप भाईया जी आप कहा से है और क्या नाम है अपका मेरा नाम हम अमर्तिया है हम आए है हीरापूर तेली पड़ा अच्छा और यह जब आपका गाड़ी कैसा था मतलब पुराना साउंड कैसा जब आप लिए थे पाप दिला दिला दिया थे तो ना के बराबर ही था जब चलता था कि ऐसा लगता नहीं तक कोई गाड़ी चला रहे तो अब देख सकते गाड़ी क्या था और अब जो लग गया है उसके बाद देखे खुद बताए यह थोड़ा पुराना इंजिन और भी कावासाकी का इंजिन है उपर से यह भाया ने जो मुझको एक्जॉस्ट लड़ा के दिया यह इसका आवास को डबल कर दे रहा मतलब कैसा अलग कैसा रहा है अब मतलब पूरा बेसी साउंड और बहुत सुंदर साउंड आ रहा है सु आने में मजा आ रहा है हमको यह भी लग रहा कि थोड़ा यह परफॉमेंस परफॉमेंस बेटर होगा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अब देख लो आप खुद मैं कुछ बोल नहीं रहा था बीच में इसलिए इसका आवाज देखो खुद का यह कितना प्यारा आवाज आ रहा है तो फाले का इस मैं इसका भी टेस्ट देने जा रहा हूं यह प्रॉपर वे में अभी लग चुकी है यह देख सकते हो आप यह सी परेटर भी लग गया है यहां से बैंड लग गया है और अब चलिए इसको स्टार्ट करते हैं कि अपड़ो सामने आज़ों गाइस नहीं आपको पैसिता आपको अपड़ी निखलने वाली यह देखो यह अभी फाइरिंग निकलेगी